आप देख रहे हैं जी टीवी न्यूज अलिगर्ण में मदर्षा चाचा नेहरू इसकुल की स्थापना सल्मान अंसारी ने कहा कि जिस तरह से मदर्षे के अंदर लागातार हिंदू बच्चों की तादाद बढ़ रही है उसे देखते हुए मदर्षे के अंदर मंदिर बनवाने का निड़य लिया गया क्योंकि मदर्षे के अंदर मंदिर नहीं होने के चलते हिंदू बच्चे मदर्षे से बाहर मंदिर में जाते हैं जिस वज़े से पुरू में हमारे बच्चों के शाटे खास्वा हो चुका है। हासों को देखती हुए मदर्से के अंदर मंदिर बनवाने का निड़े लिया गया है। छोटे बच्चे न इस्कूल के बाहर मंदिर जाएंगे और नहीं मस्जिद। मंदिर कर निड़े जल से जल करा दिया जाएगा। पेशे अलीगर से अजी कुमार की एक खास रिपोर्ट। बेटर्स मिखलेंगे तो होगी। बगर नहीं भी करने चाहिए। जहां पर आप कालीम दे रहे हैं जहां पर बच्चों को पढ़ा रहें। जहां पर बच्चों को यह सिखा रहे हैं कि वालन सही नहीं होती। मानना प्रिखना नहीं होना चाहिए। तो वहां पसला कैसे जा रहे है। तो हम कोशी करेंगे कि प्रिम नरी कुछ बच्चे उस कंप्प्टर बेस्ट पर। तो यह से इसको ब्रोकेशनल गोर्मेंट को रहे हैं। तो सब्सक्ते बढ़ा वेंड़ बच्चों को यह उस कमप्प्टर के आशिती खोड़ का मकसरी है। पाको यह सब्सक्राइब कुछा है। उनको मंदिर के लिए स्कूल से निकल के बाहर जाना पाता है हमारे साथ एक दफा एक हाथसा हो चुका है जिसमें हमारे स्कूल के बच्चों के पीने पारे पानी में जहर बोला जार करते हैं एक दफा एक बाम रखने के कोशी की थी तो मुझे ये दगाए कि अगर मैंने कोई ऐसे कदम नहीं उठाए कि जिसे ये बच्चे महफूज हैं तो हो सकता है कर हमारे सामने बहुत बड़ी मुश्कित प्यादा हो जाए तो ये रोकने के लिए कि छोटे बच्चे जो मंदिर में जाते हैं वहां पे अपसर काफी भूही होती है और जो तीचे साथ होते हैं अगर उन्होंने हाथ चुडा लिया आई एक हमारा बच्चा जो है विकास हो अंधा है तो मुझे ये खाल होगा कि अगर किसी बच्चे क कुसी ने असरी किन्नैप कर दिया हमें बंद कराने के लिए तो हमारा बास तो कोई भी एक्ष्टमेशन नहीं होंगा इस में मैंने सोचा कि ना चोटे बच्चे मंदिर जाएगे ना चोटे बच्चे मंदिर जाएगे छोटे बच्चे में इसे अज रुछ Bene ने हम एसी understanding आईगी, कि देखे हर मजग जो है, वो इंसानियत का पैगाम देता है, बात यह है कि हमको मालूम नहीं होता दूसे मजग के बारे में, इसलिए बहुत सारी गलत पहनिया हो जाती है, तो जब हम एक दूसरे के साथ मिलके बादत करेंगे और उसके सामने सर्चु करेंगे तो एक आपकसी हमदर्दी और महबद और इंसानियत का रिष्टा बनेगा, यो हमारे उसके मुल्क के लिए उसको आगे बढ़ाने के बहुत जरूरी है, इसलिए ये और एक और जो बात मैंने सोची थी हुए, कि हमने हर चीज तो यहां पे इंसोर करा दी है, बीदिंग इं सिंट्रोन है, बारात तेरा चौदा केमरे लगे हैं, मगर हमारे पास कोई ऐसी चीज नहीं है कि जब जिससे हम मेटल डिटेक्टर वर को कर सकेंगे, कभी भी किसी को कुछ पैसे दे के कहीं, किसी ने वो रोख लिया, रख लिया, कोई दो, मेडम जिस आपनी कोई मश्वरा किसी आपकी तच्वीर है कि मदरसा चाचा नहीं के अंदर मंदिर और मस्दिर दोनों की तामियों को देगे, किस तरा देखिए कि इस पर आपकी नहीं लगता है कि कहीं ना कहीं को समाज है, तो इसको एक्षब तर्पा है साइज हो कमरा नहीं देखिए, जब मैंने स्कूल कि आपकी लीथी कि हमें 3,000 में मिल गई थी, और हमें जो दूसरी मानमिता जो दूसरे बोट की थी, वो 75,000 में पढ़ी थी, तो 75,000 हमारे पास थे नहीं, तो इसलिए हमने मदरसे की मानना तरी थी, तो बहुत से लोगों ने मुझसे काय था, कि आपको ना पैसा मिलेगा, क्योंकि मंदरसा है आपका, और लोग आपसे हमेशा दूर रहें, जुड़ेंगे नहीं, आज आपसे सच्कूल में बैठें, और हमसे हमारे जो सबसे बड़े डोनर हैं, वो सब हिंदो, हमारे हां के जो 6 रोलिंग टोफी हैं, उसमें एक भी मुसल्मान नहीं, ये सब हिंद क्योंकि में आपके हैं, तो देखें, जहां पे प्यराम हो महंबत का, और इंसानियत का, और भाइचारे का, वो कभी धुलसता नहीं है, वो कभी मता नहीं है. क्या मांती है आप मदरसे के अंदर मजडित और मंदर का रॉपका इंसान के बल्ड माटम बने हैं? मैं तो यह चाहती हूं कि इस अंसान में एक ऐसी हवा चड़े, कि हम सब एक दूसर से मुहंबत से भाइचारे में, एक दूसर से मिल के इस मुल को आगे बनाएं, और उसमें हार का हिस्सा हो. क्या मैं पहला मदर्सा होगा पूरे देश में अपनी आग में जहां मदर्से में मंदर होगा? मैंने यह नहीं कभी सोचा, मुझे तो सिर्फ अपने बच्चों की इपादत का क्या था. तो क्या मैं यूपी की कानून प्योसता पर कही न कहीं, यह euh सबाल है कि यू बच्चे शुरक्षट नहीं है? बच्चे सुरक्षट नहीं है, यह हमेशा से इक प्रप्रॉब्म थी. दिल्ली में भी ये प्रॉब्लम है, दिल्ली में तो बहुत बड़े-बड़े स्कूलों में ये प्रॉब्लम रही है, मैंना किसी ने इस लिए ने सोचा कि वह बहुत बड़े स्कूल है, उनको कोई प्रॉब्लम निया ने प्रॉब्लम आती है तो पैसा दे के उसको सॉल्टम ह मेरा तो मामूरी सा स्कूल है, इसमें हम पैसे नहीं देते हैं, तो हमारे पास पैसे कि तभी जाती होती नहीं है, तो हमें तो दस कदम पहने सोचना पड़ता है, कि कहां इस तरह आप जाएं कि हम महफूज रहें, यह सिर्फ विफार्दत के लिए इनाने किया है. आपने कहा न, केमपस से बाहर जाएंगे मंदर या रिलियूज स्कूल पर हो, तब उन्हें सिकॉर्डी उनके सार कोई गटना करव हो सकता है, तो केमपस से बाहर सिकॉर्डी तो एडिमिनिस्टेशन का काम है? कि आपके विश्णाय में जासे निया जाते हैं कि मॉभाज़ के साथ है हमलोगं कंषादत को उजिनितर तक रहती हैं सब्सक्राइब्स अब जो होस्ते है उन कि हिभाज़त हमारी जिम्मेदारी है तो अधर वो मंदिप में और यह मस्डिवें में समय बच्चेगे उनके साथ तो उसके जम्मेदारी हमारे पिलोगी, तो उस जम्मेदारी को सामदे रखते हुए, नहीं ये कदम उठा रही है, बहुत बुर्ट मैं, जैसे जार है आज के बड़े हैं, अब देखे पारी उतर क्या है, यह पौदे खतम हो रहे हैं, इतना दामेटिक के जा रहा है, कि जो ब बनाना पर रहे हैं, तो पौबलेशन कंट्रोल एक बनाने के लिए सारी पार्टियों को एक साथ बड़े हैं, हाँ, इसमें तो आपको ये सोचाएं कि आपको मुल्कों कैसे बचाएं, इतना जबरदस क्रामेटिक चेंग आ रहा है, देखे, मॉन्सूंस खतम हो है, तो इसके ज़रूरी है काम करें, और ये कभी वो पाएगा जब हम एदूकेट कर सकेंगें, हमें एदूकेशन देनी हैं कि आप अगर ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, और वो रर के जहीं, बर के सम्झा के, प्यार नौबर से, वो ऐसा बहर पैजा करतें, फिर लोग के समझ में हैता तो 19 सार पहले, वहां के सारी मर्द लाखी लेकी चले आएगे, क्या क्या बात करेंगें, मदर आपको वहों महीं हाया है, बद योगों में काफी अभरिल्श आईए, और उसको हमको फाइदा उससे हिखाने है, और एदूकेशन में अगर हम जोर देंगे, और एदूके अनी तरह से इसका परचाह होगा तो जरूर, जरूर जन्दा इस करेंगे, कानून बनाने की जनुवत है या नहीं? अब ये तो बड़ा तेहा जवार है, बहुत तेहा सवार है, ये तो double-edged stone हो गए है, अगर आप खानून नहीं बनाते हैं, तो लोगों उसको खानून करेंगे, खानून बनाते हैं, तो जो अज़र्ण हमीदी के साथ होगा, तो ये तो middle part नहीं से देखना है, कि ऐसे इस ब एक अज़र्ण बड़ती रही, तो हम चाइना से भी ज़्यादा आपादी हो जाएगी, और हमें खाने पीजे को भी नहीं रहे, ये किसी ना किसी तदाओ ये मैसे, पूल के ज़लिये से, पीच़र्स के ज़लिये से, अब जैसे योगा का आपने के आपने किया है, योगा का जोगा मैसे इतना होगा, बहुत से थे स्कूलों में योगा आगा, इस से ज्यादा इंपॉर्टन ये मैसे है, योगा तो सभी लोग करते हैं, वैसे भी हम्तौर करें, और हमारे हाँ तो हमने तो उन्नीस सार पहले योगा शुरू कर गया था, क्योंकि मैंने देखा था कि लग मगर ये इतनी बड़ी बड़ा सवाल है, ये तो हमारी जिंदा रहने हम जिंदगी और मौत के बीच में खाड़े हैं अगर हमने इसके जोण देखेंगे, तो किस तरह देखती हैं इस बुड़े माम के किस तरह आप करेंगे, ये अब तो उन्होंने कदम उठाया है, बहुत अगर ये वाकई इसको सही करना से इंप्रिमेंट किया जाए हैं और इसको वाकई सीजिस्ली सथ जगह पर इंप्रिमेंट करें तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है है, क्योंकि खराइब तो आप बच्चों को क्या सिखा रहे हैं, हमारे पास ऐसे बच्चे हैं, मा अपने बाक को मर्क के देखा है, तो वह हमारे पास आते हैं, जो खड़े खड़े पिशाफ कर देगा हैं। मैं कुन झहर बहुत कि अनाय के अí अंदर मदर्सों में हत्यार क main çek? मुक्त अफिरी को बंगर तो मदर्सों में रेयों को मदर्सा रहा हैं, तो उसकी हर एस्पेट को मैं पूस्पर का चल்गा है अगर आपके हां अजला हर निकले तो कैसे निकले हैं, के निकुअ कैस वागी होगें। मेरा मंदरसर को छोटा सician मेरे धिमार की कैसे का वनदरसर को सेख अना हुआ हुआ है Dartmouth दुनिया को बहुत जारें हैं आप जहां ख़ए हैं उसको कैसे सेख करें दुऊ कि अपने मदर्थे में वो मंदिर बनवा रही है इस पर आपका क्या कहना है कि मैं सल्मान सारी जी कहना चाहता हूँ अगर उनको मंदिर बनवाना है तो किसी अच्छी जगा बनाए जहां पर क्योंकि मदर्षे में सिर्फ मुस्लिम बच्चे ताली महत्ति करते हैं महां पर कोई मंदिर बनवानने का और श्रव्यार के उच्छी नहीं है मदरसी के अंदर यही कहेंगे कि जब सलमा अंसारी की मदरसे में मंदिर है तो हर मदरसी के अंदर मंदिर होना चाहिए इसलिए बिल्कुर मैं उनके इस फैसले को खारिश करता हूं यह फैसला उनका सही नहीं है एक सवाल और विदायक जी भाजपा के राजय सबा सांसद राकेश चिना ने प्राइवेट मेंबर बिल में कहा है कि दो से अधिक बच्चे हों तो उन्हें सांसद विदायक यह किसी भी सरकारी तरह की सोविदा नहीं मिलने चाहिए इस पर आपका क्या कहना है एमपी साहब को तुरंट होस्पिटल में भरती कराने की जरूरत है एमपी साहब पहले अपना इलाज कराएं और जब इलाज करके वो सही हो जाएं तो फिर विकास की बात करें बच्चों की बात ना करें बच्चे किसके कितने होंगे कितने नहीं होंगे यह इनसान का अपन ठीक नहीं है मेरे खाल से वो इसलिए रियास हवाम है इस तरह की बात करें उनको इनको इलाज की जुवत है और अपना इलाज कराम करें